Hello students, good evening. स्वागत है आप सबों का हमारे यूट्यूब चैनल Dream Classes में। तो आपको क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम के लिए topic by topic, chapter wise एक एक कॉन्सेप्ट का हम सॉल्यूशन दे रहे हैं। हमारी टीम आपको कंटिन्यू VIDEOS प्रोवाइड कर रही है। तो दोस्तों आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ के CHEMISTRY के कुछ इंपॉर्टेंट VVI objective question पे डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लेसन टू सॉल्यूशन, हिंदी में इसको कहते हैं विलयन, ये हमारा टॉपिक का नाम है, चैप्टर का नाम है। एक एक पार्ट जो है ना जिसके बीस OBJECTIVE QUESTIONS को ऑलरेडी हम लोगों ने कवर कर दिया था। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, ये पार्ट टू है, ठीक है, लेसन टू का ये पार्ट टू है और टॉपिक आपके सामने हम रखते हैं। यहाँ देखिए स्टूडेंट्स, ट्वेंटी क्वेश्चन क्लियर हो गए थे यहाँ तक कि तनु घोल के का सहजात गुण निर्भर करता है। होप सो अगर आपने नहीं देखा होगा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है लेसन, लेसन टू के पार्ट वन का, ये पार्ट टू है। और करा यदि केसीएल, ठीक है, जलीय घोल हंड्रेड परसेंट विघटित होता है तो वांट हॉफ गुणांक क्या होगा। यदि केसीएल का जो है ना वो जलीय घोल वो हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत विघटित हो जाता है तो वांट हॉफ गुणांक जो होगा वो दो होगा, ठीक है। यदि केसीएल जलीय घोल सौ प्रतिशत विघटित होता है तो वांट हॉफ गुणांक कितना होगा, इसका आंसर दो होगा। ओके स्टूडेंट, अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। क्वेश्चन है कि मानव रक्त का पीएच मान, ये आपको बारहवीं की बोर्ड परीक्षा दो हज़ार अठारह में पूछा गया प्रश्न है कि मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है। आंसर होगा सेवन पॉइंट फोर, ठीक है। मानव रक्त का पीएच मान, हालांकि काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, स्टूडेंट्स नॉर्मली सॉल्यूशन कर देते हैं, पर फिर भी अगर बाई चांस छूट जाए देख लीजिएगा, ठीक है, अगर आपको याद नहीं है तो। ये दो हज़ार अठारह में पूछा गया प्रश्न है, मे भी इस बार बोर्ड के एग्जाम में दिख जाए। तो मानव रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार। क्वेश्चन नंबर twenty three, twenty question already हमने पार्ट वन में डिस्कस कर दिया था, बिल्कुल उसको देख लीजिएगा। समुद्र जल का परासरक दाब लगभग होता है, तो ये कितना होता है समुद्री जल का परासरक दाब या परासरणी दाब कहिए, तो ये थर्टी एटम्स होते हैं, ठीक है। समुद्र जल का परासरक दाब लगभग होता है वो थर्टी एटम्स होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डिस्कस करते जाइए और कॉपी में नोट करते जाइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे आते हैं, कौन सी सांद्रण इकाई ताप से स्वतंत्र होती है? तो कौन सी सांद्रण जो होती है ना वो इकाई ताप से स्वतंत्र होती है, मोलरिटी, इसको हिंदी में बोलते हैं मोलरता, सॉरी मोललता, सॉरी <laughs> कौन सी सांद्रण इकाई ताप से स्वतंत्र होती है? मोललता। ओके, वो मोलरिटी नहीं, ये मोललता होगा, वो गलत मैंने बोला था। दो द्रवों का एक मिश्रण जो स्थिर संगठन पर उबलता है क्या कहलाता है? दो द्रवों का एक मिश्रण है जो स्थिर संगठन पर उबलता है, ये आपको एंजोट्रॉप कहलाएगा, ठीक है। दो द्रवों का एक मिश्रण है जो स्थिर संगठन पर उबलता है, क्या कहलाता है? एंजोट्रॉप, ठीक है, एजोट्रॉप। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, आइसोटोनिक विलयन वे हैं जिनके बराबर होते हैं, ठीक है। जब आइसोटोनिक विलयन के वे हैं जिनके क्या बराबर होते हैं। मतलब नॉर्मली समझना है कि आइसोटोनिक विलयन में क्या ऐसा टॉपिक है, क्या ऐसा चीज़ है जो बराबर होता है, वो होता है परासरिक, ठीक है। आइसोटोनिक विलयन में जो है ना वो परासरिक बिल्कुल बराबर होते हैं। आदर्श विलयन में मिश्रित होने के कारण अवयवों के एंथैल्पी परिवर्तित होते हैं और वो सीधे शून्य हो जाता है, ठीक है। किस रूप में परिवर्तित होते हैं? शून्य में। आदर्श विलयन में मिश्रित होने के कारण, आदर्श विलयन में मिश्रित होने के कारण अवयवों के एंथैल्पी जो होते हैं ना वो परिवर्तित होते हैं किस चीज़ में? शून्य में परिवर्तित हो जाते हैं। ओके, बिल्कुल कंफ्यूजन दूर हो रहा है, हो रहा है आप लोग का, ठीक है। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको अंत में हम अपना व्हाट्सअप नंबर दे देंगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। जब भी कुछ भी कुछ पूछना रहे, कुछ डाउट सेशन या इस तरह का, वहाँ पे हम आप लोग ग्रुप वगैरह बना रहे हैं जिसमें हम आपको कंटिन्यू वीडियोस या और कंटिन्यू वीडियोस का लिंक प्रोवाइड होगा। Zero point one M B A into N O two घोल का वांट हॉफ गुणांक अगर टू पॉइंट सेवन फोर हो तो विघटन स्तर, इसका ये जो है न्यूमेरिकल्स टाइप का है जिसको हम आपको न्यूमेरिकल्स में सॉल्यूशन करके देंगे, और ये आंसर होगा 87%। विघटन जो होता है ना वो उसका स्तर होगा सतासी प्रतिशत। आगे बढ़े, क्वेश्चन है कि एक जलीय घोल का हिमांक minus zero point one eight six degree Celsius है, अगर के एफ वन पॉइंट एक सिक्स और के B zero point five one two हो तो इस जलीय घोल का क्वथनांक उन्नयन क्या हुआ? ये 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है, इसको भी हम न्यूमेरिकल्स में सॉल्यूशन करके दिखाएंगे। Answer is equal to zero point zero five one two, ठीक है। जो भी आपको न्यूमेरिकल्स के क्वेश्चन है उसको हम अच्छे से सॉल्व करके दिखाएंगे। H three P O four के वन मिलियन बिलियन की नॉर्म नॉर्मलता क्या होगी? तो ये होगा थ्री पॉइंट जीरो एन, ठीक है। H three P O four के one million one M sorry one M billion की नॉर्मलता क्या होगी? Three point zero N. Okay, next question. Question है P B is equal to S T में एस का मान होगा आर के मान के बराबर, ठीक है। P B is equal to S T में एस का मान होगा आर, यानी प्रतिरोध आई थिंक होना सही होना चाहिए, मैं इसको देख लूंगा एक बार अच्छे से। P B is equal to S T में एस का मान होगा आर के बराबर, ठीक है, आर के मान के बराबर। परमाणु द्रव्यमान बराबर होता है, ये 2016 में क्वेश्चन है, परमाणु के इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के योगफल। अगर परमाणु के इलेक्ट्रॉन और परमाणु के प्रोटॉन को की के जो संख्या है, जो नंबर है, उन दोनों को अगर हम ऐड कर दें, जोड़ दें, तो हमें क्या निकलेगा? परमाणु का द्रव्यमान। तो नॉर्मली कहा जाए कि परमाणु का द्रव्यमान या परमाणु द्रव्यमान जो होता है वो बराबर होता है किस किस चीज़ के? परमाणु के इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के योगफल के बराबर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट करिएगा कॉपी में, VVI, कि परमाणु द्रव्यमान बराबर होता है परमाणु के इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के योगफल। चलिए, आपेक्षिक वाष्प दाब के अवनमन, ये तो इस बार पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, इस बार बोर्ड की परीक्षा में ये क्वेश्चन आया है। आपेक्षिक वाष्प दाब का अवनमन होता है P O minus P S बटे P O. Most VVI question, copy में नोट करिए। आपेक्षिक वाष्प दाब के अवन का अवनमन होता है P O minus P S बटे पी ओ। तो अपना व्हाट्सएप नंबर देते हैं स्टूडेंट को ताकि दिक्कत ना हो किन्हीं को, आप जितने भी डाउट्स हैं यहाँ पे क्लियर करवा सकते हो।
खास करके पीडीएफ से रिलेटेड कोई भी चीज़ अगर आपको पीडीएफ परचेज करने में दिक्कत हो रही है नहीं, तो आप हमें यहाँ पे मैसेज कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। लिख दिया था मैंने, एक बार फिर से लिख देता हूँ। चलिए ओके स्टूडेंट्स, अगला, ये भी अगला जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है कि राउल्ट का नियम किसका पालन करता है। तो पी, ये जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, P is equal to K H X, Raoult का नियम बहुत ही ज़्यादा, ये तीन चार क्वेश्चन जो है ना लास्ट में बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे ये किसी घोल का परासरण दाब का संबंध दिया जाता है, ये देखो pi Y C is equal to S T, बहुत इंपॉर्टेंट है, 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है कि किसी घोल का परासरण दाब का संबंध दिया गया है pi Y C is equal to S T. अगले प्रश्न की ओर, कौन राउल्ट नियम से धनात्मक विचलन प्रदर्शित करता है? तो कौन जो है ना वो राउल्ट नियम से धनात्मक विचलन प्रदर्शित करता है? Benzene plus chloroform. Benzene plus chloroform जो है ना वो राउल्ट के नियम से धनात्मक विचलन प्रदर्शित करता है। ओके स्टूडेंट, सेटिस्फाइड हो? बिल्कुल कंफर्म, डाउट क्लियर? ओके। विलयन में विलेय की मोललता किस यूनिट में व्यक्त की जाती है? तो ये मोल किलोग्राम इनवर्स विलायक, ठीक है। विलयन में विलेय की मोललता किस यूनिट में व्यक्त की जाती है students? Mole kilogram M K G inverse विलायक। ओके स्टूडेंट, डाउट्स बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जिसको हम न्यूमेरिकल्स में और जो आपको शॉर्ट एंड लॉन्ग क्वेश्चन जिसमें प्रोवाइड करेंगे ना, वहाँ पे छोटे छोटे डाउट्स को हम क्लियर करेंगे। इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है आपको। आप बस यहाँ पे रटो और अच्छे से समझो थोड़ा थोड़ा और पढ़ते जाओ, ताकि एक भी ऑब्जेक्टिव 35 में 35 इस बार लाना है इस बार आपको, ठीक है। क्योंकि हमारे चैनल के थ्रू इस बार thirty two question objective physics, sorry chemistry के एंड 33 PHYSICS के लड़े थे और बायो के शायद 27 लड़े थे। जो रियलिटी है वो मैं बता रहा हूँ। Zero point one M, zero point one M urea विलयन और समान ताप पर निम्न विलयन समा समपरासारी है। सॉरी, ये इसका आंसर होगा zero point one M C six H बारह ओ सिक्स। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर 39, तीन litre three M N S C L के मोलों की संख्या होती है, ये 9 होगा। इसको हम सॉल्व करके दिखाएंगे बाद में कि 3 लीटर यानी three M N S C L के मोलों की संख्या 9 होगी। और ये आखिरी क्वेश्चन है इस क्वेश्चन आज के सेशन का। कह रहा है कि 10 लीटर दशांश मोलर एम बाई टेन घोल के लिए घुल की मात्रा 1.0 मोल होगा, 1.0 मोल होगा। तो I hope कि मैंने आपको व्हाट्सअप नंबर बीच में वीडियो के बीच में दे दिया था, समझ में बिल्कुल आ रहा होगा। ओके, और बिल्कुल कंटिन्यूटी बना के रखिए, Dream Classes पे कंटिन्यू बने रहिए। और जो स्टूडेंट्स, अ, कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे आपने अगर ट्वेल्थ कर लिया है तो मेरा एक नया चैनल है, अभी अभी मैंने बनाया है, टारगेट विथ Rahul sir. आप इस चीज़ को यूट्यूब में सर्च करो। अगर आपके भाई ने, बड़े भाई ने, आपकी दीदी ने या कोई भी आपके फैमिली मेम्बर का जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम जैसे बैंक, एसएससी, रेलवे और जितने भी कॉम्पिटेटिव हैं, यहाँ पे मैं प्रतिदिन तीन घंटा लाइव पढ़ाता हूँ। एनटीपीसी का लाइव क्लास चल रहा है, सीएचएसएल का लाइव सेट प्रैक्टिस, एनटीपीसी का और आरआरसी ग्रुप डी का जो है ना आ, सेट चल रहा है, मॉडल सेट प्रैक्टिस करवा रहे हैं हम आप लोग को, ठीक है। प्रतिदिन लाइव टेस्ट चल रहा है और यहाँ पे बेसिक भी पढ़ा रहे हैं, रीजनिंग, मैथ सभी के लाइव सेशन बिल्कुल कंटिन्यू। पर डे हम आपको दो से तीन घंटे, तीन अधिक ही समझो, तीन से चार घंटे लाइव आने वाले हैं। तो बिल्कुल अपने सभी भाई दीदी सबको बता दो इस चीज़ के बारे में। Okay, bye bye.